आरो, कक्षा 11 के लिए हिंदी की पाठे पुस्तक प्रिश्ट संख्या 3 साहित्य वह जादू की लकडी है जो पशुओं में, इट पत्थरों में, पेड पौधों में भी विश्व की आत्मा का दर्शन करा देती है प्रेमचंद मूल नाम धन्पत राय, जन्स्थान, लमही गाउं, उत्तर प्रदेश, सन 1880 प्रमुख रचनाए, सेवा सजन, पेमाश्रम, रंग भूमी, निर्मला, काया कल्प, गबन, कर्म भूमी, गोदान, सोजे वतन, मान सरोवर, आठ खंड में, गुप्त धन, कहानी संग्र कर्बला, संग्राम, प्रेम की देवी, नाटक, कुछ विचार, विविध प्रसंग, विविध प्रसंग, निबंध संग्र, मृत्यू, सन 1936 प्रेम चंद हिंदी कथा साहित्य के शिखर पूरुष माने जाते हैं कथा साहित्य के इस शिखर पूरुष का बचपन अभावों में बीता स्कूली शिक्षा पूरी करने के बाद पारिवारिक समस्याओं के कारण जैसे तैसे बी ए तक की पढ़ाई की अंग्रेजी में एमे करना चाहते थे लेकिन जीवन यापन के लिए नौकरी करनी पड़ी सरकारी नौकरी मिली भी लेकिन महात्मा गांधी के असहयोग आंदोलन में सक्रिये होने के कारण त्याग पत्र देना पड़ा राष्ट्रिये आंदोलन से जुड़ने के बावजूद लेखन कारे सुचारू रूप से चलता रहा पत्नी शिवरानी देवी के साथ अंग्रेजों के खिलाप आंदोलनों में हिस्सा लेते रहे उनके जीवन का राजनीतिक संघर्ष उनकी रचनाओं में सामाजिक संघर्ष बनकर सामने आया जिसमें जीवन का यथार्थ और आदर्ष दोनों था प्रिष्ट संख्याचार हिंदी साहित्य के इतिहास में कहानी और उपन्यास की विधा के विकास का काल विवाजन प्रेमचंद को ही केंदर में रख कर किया जाता है प्रेमचंद पूर्वयुग, प्रेमचंद युग और प्रेमचंदोत्तर युग यह प्रेमचंद के निर्विवाद महत्व का एक्सपर्ष्ट प्रमाण है वस्तुतर प्रेमचंद ही पहले रजनाकार हैं जिन्होंने कहानी और उपन्यास की विधा को कलपना और रुमानियत के धुंधलके से निकाल कर यथार्थ की ठोस जमीन पर प्रतिष्ठित किया यथार्थ की जमीन से जुड़कर कहानी किस्सा गोई तक ही सीमित न रहकर पढ़ने पढ़ाने की परंपरा से भी जुड़ी इसमें उनकी हिंदुस्तानी यानी हिंदी उर्दु मिश्रित भाषा का विशेश योगदान रहा उनके यहां हिंदुस्तानी भाषा अपने पूरे ठाट बाट और जातिये स्वरूप के साथ आई है उनका आरंभिक कथा साहिते कलपना सैयोग और रुमानियत के ताने बाने में बुना गया है लेकिन एक कथाकार के रूप में उन्हों ने लगातार विकास किया और पंछ परमेश्वर जैसी कहानी तथा सेवा सदन जैसे उपन्यास के साथ सामाजिक जीवन को कहानी का आधार बनाने वाली यतार्थवादी कला के अगर्दूत के रूप में सामने आए यथार्टवाद के भीतर भी आदर्शोनमुख यथार्टवाद से आलोचनात्मक यथार्टवाद तक की विकास यात्रा प्रेमचंद ने की आदर्शोनमुख यथार्टवाद स्वयम उनकी गढ़ी हुई संग्या है यह कहानी और उपन्यास के एक छेत्र में किये गए उनके ऐसे रचनात्मक प्रयासों पर लागू होती है जो कटू या थार्थ का चित्रण करते हुए भी समस्याओं और अंतर विरोधों को अंततह एक आधरश्वादी और मनोवांचित समाधान तक पहुचा देती है। बाद की उनकी रचनाव में यह आधरश्वादी प्रवृत्ती कम होती गई है और धीरे धीरे वे ऐसी स्थीती तक पहुचते हैं जहां कठो और वास्तविक्ता को प्रस्तुत करने में वे किसी तरह कर समझोता नहीं करते। गोदान उपन्यास और पूस की रात और कफन आधी कहानिया इसके सुंदर उदाहरण है। प्रिष्ट संख्या पांच यहां दी गई कहानी नमक का दारोगा प्रत्थम प्रकाशन 1914 इस्वी प्रेमचंद की बहुचर्चित कहानी है जिसे आधर शोनमुख या थार्तवाद के मुकमल उदाहरण के रूप में देखा जा सकता है कहानी में ही आए हुए एक मुहावरे को लें तो यह धन के उपर धर्म की जीत की कहानी है। धन और धर्म को हम क्रमशा सदवृती और असदवृती बुराई और अच्छाई असत्य और सत्य इत्यादी भी कह सकते हैं। कहानी में इनका प्रतिनी धित्व क्रमशा पंडित अलोपी दीन और मुन्शी वन्शी धर नामक पात्रों ने किया है। इमानदार, कर्म योगी मुन्शी वन्शी धर को खरीदने में असफल रहने के बाद पंडित अलोपी दीन अपने धन की महिमा का उपवयोग कर उन्हे नौकरी से मुट्तल करा देते हैं लेकिन अंत सत्ते के आगे उनका सर जुख जाता है। वे सरकारी महकमे से बरखास्त बंशी धर को बहुत उचे वेतन और भट्ते के साथ अपनी सारी जायदाद का स्थाई मैनेजर न्यूक्त करते हैं और गहरे अपराद वोध से भरी हु वाड़ी में निवेदन करते हैं। परमात्मा से यही प्रार्थना है कि वह आपको सदयो वही नदी के किनारे वाला बे मुरवत उदंड किन्तु धर्म निष्ट दारोगा बनाए रखे। इमानदार व्यक्ति के अभीमन्यों के समान निहत्थे और अकेले पढ़ते जाने की यथार्थ तस्वीर इस कहानी की बहुत बड़ी खुवी है। किन्तु प्रेमचंद इस संदेश पर कहानी को खत्म नहीं करना चाहते क्योंकि उस दौर में वे मानते थे कि ऐसा यथार्थ वाद हमको निराशावादी बना देता है। मानवचरित्र पर से हमारा विश्वास उठ जाता है। हमको चारों और बुराई ही बुराई नजर आने लगती है। उपन्यास शीरशक निवन से। इसलिए कहानी का अंत सत्य की जीत के साथ होता है।